लोटस आयर विदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी किड्नी सरीर का पिर्मुखंग होता है यह सरीर से बिसाक्त पदार्तों को बाहर करके सरीर को हेल्दी रखता है किड्नी इरिन का निर्मान करने वाली किड्नी को स्वस्त रखने से कई तरह की बिमारियों से बचा जा सकता है किड्नी को स्वस्त रखने के लिए बाहर के खाने से बचना चाहिए और घर का हिल्दी फूड ही सेबन करना चाहिए कई बार अंजाने में हम कई ऐसे फूर्स का सेबन करते हैं जो किड्नी के लिए नु किड्नी में बीमारियों को भी बढ़ाते हैं किड्नी में समस्या होने पर सरीर के कई तरह के लक्षण नजर आते हैं जैसे पेसाब का रंग बदलना रात को अधिक पेसाब आना थकान सूजन और भूग कम लगना इलाज के साथ कई तरह के फूट्स को अवाइट करके किड्नी सम्मधित परिश्वानियों से बचा जा सकता है यह फूट्स सरीर को नुक्सान करने के साथ किड्नी में समस्याइं बढ़ाते हैं इन फूट्स के बारे में जाननी के लिए हमने यह एक रिशर्च किया उसके अनुसार के प्रहसीय मीट सरीर के लिए नुक्सान धायक होता है कि इसमें पाय जाने वले तत्तु लुटि में कई गारे किस समस्याइब बढ़ाते हैं डृुक्त में दौक में फोटे जो शरीर के लिए हानिका रिक फोटे हैं पॉसी ब्स के प습니다 पकार गोरे का defense किड़नी पर पड़ता है इस तरह किड़नी समंदित परिशानियां बढ़ सकती है वही अधिक नमक के सेबन से किड्नी में चीनी जमा हो जाती है okay Jisой जिससे किड्नी खराब हो सकती ज्यादान नमक के सेबन से हर्ठ्समंदी ब्यमारी होने का भी खत्रव कशिबर बढता है कब का के साथ किड्नी को भी प्रभावित करते हैं वहें इन ड्रिंक्स को पीने से एफ्रूकेसिट की समस्या भी बढ़ सकती है जो किड्नी को प्रभावित करती है कि देरी उत्पादों में बहुत अधिक मात्रा में फॉस्पॉरस होता है जो किड्नी और हिर्दे को नुक्सान पहुचा सकता है वह इन पोड़क्ट का ज्यादा सेवन से सरीर में कैल्सियम की अधिकता बढ़ जाती है इस करण किड्नी पर दवाव पढ़ता है जो समय जो लंबे समय तक डेरी उत्पादों के सेवन से पत्री की समस्था भी हो सकती है ज्यादा मात्रा में कैफीन का सेवन करने के लिए हानिकारक हो सकता है इसको ज्यादा मात्रा में पीने से उच्छ रक्तचाप अन्हाइब पेसर के साथ हाड़ समंदी बिवारियों का खत्रा भी बढ़ता है किड्नी को हिल्दी रखने के लिए कैफीन को ज्यादा मात्रा मे किंद्ने को हिल्दी रखने के लिए इन फूट के सेवन से बचना चाहिए किड्नी को स्वस्त रखने के लिए डाले सेव काले तील निम्बू अधरक लैसुन और धई को टाइट में सामिल करें तो एध हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं धन्न बा झाल झाल